हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mehra Classes में। और सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि सब लोग ठीक ही होंगे। और आपकी जो प्रोविजनल आंसर की है पब्लिश हो चुकी है और आपने अपने जो आंसर है वो चेक भी कर लिए होंगे कि आखिर में आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और कितने क्वेश्चन आपके रॉन्ग जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम ज्योग्राफी का एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम आगे की ओर, और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो हम चलते हैं आगे की ओर। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर आए हैं, और ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आपको इसलिए लेकर आए हैं कि हम इसमें ज्योग्राफी में कितनी पोस्ट है कैटेगरीज वाइज उसको हम देख लेते हैं, क्योंकि उसी आधार पर जो कट ऑफ तैयार होता है। जितनी ज़्यादा पोस्ट होती है उतना कट ऑफ कम होता है, और जितनी पोस्ट कम है उतना ही कट ऑफ ज़्यादा जाता है। तो वैसे हम देख सकते हैं कि 2022 में ये नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था और आज देखा जाए तो 2024 मतलब अगस्त चल रहा है और सितंबर में हम पहुंचने वाले हैं। तो 2024 भी कुछ टाइम बाद एंड होने वाला है, लेकिन अभी जो प्रक्रिया है MP assistant professor की वह अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाई है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो रिक्त पद है टोटल वो आपके सामने है। टोटल जो पोस्ट है आपकी मात्र 23 है। टोटल सभी कैटेगरी को मिलाकर जितनी पोस्ट है वो है 23, मात्र 23 पोस्ट है और बहुत कम पोस्ट है। ज्योग्राफी की हम बात कर रहे हैं दोस्तों, और देखा जाए तो जनरल कैटेगरी में यहाँ पर 14 पोस्ट है, एससी कैटेगरी में एक है, और इसके बाद एस एससी में एक है, एसटी में तो जीरो है, मतलब है ही नहीं है। और ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी में यहाँ पे हम देखें यहाँ पर छः है, और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में यहाँ पर दो पोस्ट देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर टोटल 23 है। अब वहीं पे हम बात करें जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी है रिक्त, यहाँ पे देख सकते हैं कि रिक्तियों में से मध्य प्रदेश की मूल निवासी महिला अभ्यर्थी हेतु आरक्षित पद, जो कि महिला आरक्षित के लिए तो जनरल कैटेगरी में पाँच पोस्ट है, एससी में भी यहाँ पर जीरो है, एसटी में जहाँ पर देखे जाए तो एसटी में भी जहाँ पर जीरो देखने को मिल रहा है, और ओबीसी में यहाँ पर दो पोस्ट है, और ईडब्ल्यूएस में यहाँ पर एक पोस्ट है। और इसके बाद डिसेबिलिटी कैटेगरी में यहाँ पर एक भी पोस्ट नहीं है ज्योग्राफी में। तो टोटल यहाँ पर 23 है, और इसके बाद ये कैटेगरीज वाइज है। चलिए अब हम आपको लेके चलते हैं इसका एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है उस पर। तो चलते हैं दोस्तों आगे की ओर। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं दोस्तों कि हम MP assistant professor exam 2024 geography का एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर डिस्कशन कर रहे हैं, और जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ होता है वह कभी सही नहीं होता, रेयर केस में ही सही होता है, लेकिन इसके आसपास ही आ, मतलब कट ऑफ होता है, क्योंकि हमने भी कुछ रिसर्च के माध्यम से ये कट ऑफ तैयार किया है। और जो हमने कम्युनिटी में जो पोल क्रिएट किए थे उसमें हम पहले देख लेते हैं। तो इसमें दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि टोटल जो आ, हमको वोट मिले हैं चार जी हाँ दोस्तों, चार दिन पहले ये हमने पोल क्रिएट किया था। चार सौ छप्पन यहाँ पर वोट मिले हैं, जिसमें से यहाँ पर 120 से स्टार्ट किया है हमने 120 दोनों क्वेश्चन दोनों क्वेश्चन पेपर को मिलाकर जियोग्राफी और एमपीजी के। तो 120 सत्ताईस परसेंट पर यहाँ पे देख सकते हैं 120 क्वेश्चन से नीचे है बिलो, तो 27 परसेंट वोटिंग इस पे हुई है। और 120 से लेकर 130 के बीच में 18 परसेंट है, और 130 से और 140 के बीच में 14 परसेंट है, और 140 से लेकर 150 के बीच में 10 परसेंट है। अब जो 150 से एबोव है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 32 परसेंट है। अब ज़रूरी नहीं होता है दोस्तों कि जो आ, मतलब जो पोल क्रिएट किया है हमने और जो कैंडिडेट इसमें पोल करते हैं, वोट देते हैं, वो सही होते हैं। तो इसमें से लगभग हम चार सौ छप्पन में से लगभग एक सौ छप्पन तो कम कर देते हैं, पूरा टोटल एक सौ छप्पन यदि हम कम कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मात्र 300 वोट मिले हैं हमें, 300 वोट मिले हैं। और 300 वोट के हिसाब से आप देख सकते हैं कि इसकी परसेंटेज कम होती है तो लगभग ज़्यादा तो फिर भी 150 से ऊपर जाता है। तो 150 से ऊपर जाता है तो जिनका 150 से कुछ कैंडिडेट है जिनके ज़्यादा जा सकते हैं या फिर नहीं गए, लेकिन अपन ने एक सौ छप्पन तो माइनस कर दिए। तो कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका एक सौ छप्पन से मतलब 150 से ऊपर हैं, तो यहाँ पे देखे जाए तो वो उनके नंबर शो कर रहे हैं, लेकिन जो कट ऑफ होता है वो सबसे नीचे वाला कैंडिडेट का होता है। जैसे कि हम बात करें कि ट्वेंटी थ्री पोस्ट है, ठीक है, ट्वेंटी थ्री पोस्ट है तो ट्वेंटी थ्री का जो कट ऑफ गया, मान सपोज डेट करो कि वो 140 गया, ठीक है ना, जनरल कैटेगरी की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए कि एक सौ चालीस कट ऑफ गया, तो 140 कट ऑफ कैसे होगा दोस्तों? तो जो ये 140 जो नंबर क्वेश्चन सही हो रहा है वो लास्ट कैंडिडेट है, मतलब उसका इससे नीचे वाले कैंडिडेट का नाम नहीं आया। जिनका 140 है उनको ले लिया गया, बाकी ऊपर 142 भी हो सकते हैं, 145 भी हो सकता है, 150 भी हो सकता है। तो अभी हमारा जो एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ निकाल के हम बता रहे हैं वो जनरल कैटेगरी का आप देख सकते हैं कि यू एन आर जो कि मेल कैटेगरी है, 140 कट ऑफ हमने रखा है, क्योंकि थ्री टाइम पोस्ट को बुलाया जाएगा यहाँ पर। और जनरल कैटेगरी में देखा जाए तो चौदह पोस्ट है, अभी हम देख कर आ रहे हैं चौदह तिया बयालीस, मतलब फोर्टी टू कैंडिडेट को यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। और इसमें से हमने इतने कम भी कर लिए तो क्योंकि कुछ फेक भी हो सकते हैं, कुछ अपनी मर्जी से दे भी सकते हैं, और कुछ कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं दोस्तों कि जो यूट्यूब से कोई वास्ता नहीं रखते हैं, उन वो भी कैंडिडेट इसमें होते हैं। और कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं कि जो हमने पोल क्रिएट किए हैं उन तक ये पोल पहुँचते ही नहीं है, तो वो भी रहते हैं। तो लगभग काफ़ी कैंडिडेट होंगे इसमें भी, क्योंकि हमने इसकी कितने फॉर्म फिल किए हैं वो इसके रिगार्डिंग भी हमने एक वीडियो बनाई थी, तो इसके रिगार्डिंग हम यहाँ पे देखें। और अब जनरल कैटेगरी फीमेल की बात करें तो एक सौ सैंतीस हमने कट ऑफ रखा है क्योंकि आसपास ही रहता है। और ई डब्ल्यू एस की हम बात करें तो ई डब्ल्यू एस और जनरल कैटेगरी एक ही कैटेगरी में आता है, जिनका आ, मतलब आठ लाख फैमिली इनकम से कम है तो वो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आ जाते हैं और वो सर्टिफिकेट बनवाकर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में शामिल हो जाते हैं। तो हमने दोनों का सेम ही माना है क्योंकि एक ही कैटेगरी है। ओबीसी कैटेगरी की हम बात करें तो ओबीसी कैटेगरी का 135 है और इससे कम भी जा सकता है क्योंकि दोस्तों पोस्ट कम है, है ना, बहुत कम है। और इसके बाद ज़्यादा भी जा सकता है, लेकिन हमारी रिसर्च के अकॉर्डिंग 135 हमने रखा है। ओबीसी फीमेल कैटेगरी की हम बात करें तो दोनों का सेम ही है, 135 का है। एससी कैटेगरी का 127 कट ऑफ हमने रखा है। और एससीएफ में मतलब एससीएफ फीमेल कैटेगरी में तो यहाँ पर देखें तो 125 कट ऑफ है। बाकी एसटी कैटेगरी में पोस्ट है नहीं है, एसटीएफ में है नहीं है और डिसेबल में कोई भी पोस्ट नहीं है। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इससे ऊपर नीचे भी जा सकता है, लेकिन हमारी जो पोल क्रिएट किया था उसके हिसाब से हमारा जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो आपके सामने है। बाकी आप लोगों को कुछ एक्सपेक्टेड या फिर आपको कुछ पता है तो बिल्कुल हमें कमेंट सेक्शन में आप हमें कमेंट कर सकते हैं कि सर इतना जा सकता है आपके अकॉर्डिंग, बाकी हमारे अकॉर्डिंग ये है। बाकी और सब्जेक्ट की अभी हम धीरे धीरे कट ऑफ आपके लिए लेकर आ रहे हैं। और टोटल पोस्ट जियोग्राफी में मात्र दो सौ सॉरी तेईस पोस्ट है मात्र। और बाकी जो पोस्ट नेक्स्ट पेज में आएगी जियोग्राफी की वो तो अभी कुछ कह नहीं सकते क्योंकि 2025 में भी इसके रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आएगा MP assistant professor का, क्योंकि 4000 पोस्ट है दोस्तों और 4000 में से सोलह सौ उनहत्तर जो पोस्ट के लिए हम अभी एग्ज़ाम दिए हैं वो अभी है फिलहाल में। बाकी जो 2000 पोस्ट और बची है वो 2025 में आएगी, उसके रिगार्डिंग भी आप तैयारी करते रहिए कंटिन्यू। और आज के लिए बस इतना ही है, फिर से मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।